प्यार में महागटवंदन की सरकार बनने के बाद जहां एक तरफ विपक्ष की भूमिका में आए बीजेपी लगतार अटैकिंग मूड में हैं लगतार बीजेपी महागटवंदन के नेताओं पे हमलावर है मंत्रियों पर हमलावर है और कई मंत्रियों को दागी बताया जा र लेकिन वहीं महागटवंदन की घटक दल जंता दल युनाइटेट के बीच भी इन दिनों सब कुछ ठीक नहीं है अगर बीते दिन की बात कर लूँ तो कल जिस तरीके से जेडियू की विधाई का बीमा भारती ने सिधे तौर पे लेशी सिंग पे कई गंभीर आरोप लगाए वहीं जो मान हानी का केस लेशी सिंग के द्वारा किया गया है उसको लेके आज जेडियू प्रदेश का रियाले में लेशी सिंग को बलाया गया है आपको बता दू कि लेशी सिंग अभी जेडियू प्रदेश का रियाले पहुंची हैं साथ में जेडियू के राष्टी गुमेश कुश्वा मौजूद हैं बित मंत्री विजय चौधरी मौजूद हैं और वही राष्टिय महासची भी पहुंचे हैं और तस्वीरे आप देख रहे हैं ये सबी लोग पहुंचे हैं पार्टी दफ्तर और लेसी सिंग और भीमा भारती के बीच जुबानी जंग चर अर उसको लेकर न प्रकर्ण को लेकर कहीना कहीं है यह फ़र निकल के आरहे कि जिस तरीके से य लेका है भीमा भारती के बीच जुबानी जंग चर रहा उसको लेकर आज बुलाया गया है और क्या कुछ मामला है दोनों के बीच उन सभी बातों को लेके लेसी सिंग पहुंची हैं पार्टी दफ्तर तस्वीरे आप देख रहे हैं वहीं निखिल मंडल की स्तीफे को लेके जब हमने बीजय चौधरी से सवाल किये तो क्या कुछ कह रहे हैं बीजय चौधरी सुन लेत करते हैं तो होता है लेकिन दोनों पार्टी के प्रती समर्पित हैं और कोई गड़वरी में हैं कि वह सिर्फ प्रभक्ता पत्स इस्तीपा दिया है हाला कि क्या उसके पीछे का कारण है यह अभी तक पता नहीं चला है वहीं लेसी सिंग को लेके भी उन्होंने कहा कि लेसी सिंग और भीमा भारती दोनों पार्टी के प्रती समर्पित हैं और पार्टी के लिए दोनों ही महतपूर्ण हैं और किसी भी तरीके या कोई दोनों के बीच मतभेद हैं तो उस सीजो को आपस में बैट कर बात कर लिया जाएगा लेकिन पार्टी के लिए किसी भी बीच कोई समस्या नहीं है सब वल एंड गुड है लेकिन लेसी सिंग को अभी पार्टी दफ्तर बलाया गया है जड़ीयू के रास्टी अजयक्त ललेंस सिंग भी मौजूद्गी में उन्हें पार्टी दफ्तर के अंदर बलाया गया बाची चार रही है क्या कुछ निकल के आ आगे इन तमाम ख़बरों के लिए लाइब आपसे अपडेट करेगा फिलाल के लिए नमस्कार लाइब भिहार यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बूक पर लाइक जरूर करें